डोमिनिक टोरेटो नाम तो सुना ही होगा। Well hello guys welcome back to review money. तो आज का वीडियो होने fast x के ट्रेलर के ऊपर। Fast and furious का टेंथ पार्ट का ट्रेलर आ चुका है, जस्ट थोड़ी देर पहले आया और मैं देखा और मेरा दिमाग खराब हो गया। सीरियसली बोल रहा हूँ आपको, मेरा दिमाग खराब हो गया। मेरे को समझ में नहीं आ रहा कि मैं तारीफ क्या करूँ, कौन सी पार्ट की तारीफ करूँ। ए टू जेड स्टार्टिंग से लेकर अंतिम तक सब कुछ तारीफ करने लायक ही था। अगर मेरे को तारीफ करने बोलोगे आप तो मैं रुकने वाला नहीं, मैं सुबह तक तारीफ करते ही जाऊँगा और आप सुनते ही जाओगे। लेकिन इसमें कुछ कुछ जो स्पेशल स्पेशल चीज़ थे जो मेरे को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा और इसमें कुछ खास अपीयरेंस होने वाला है जो कि ट्रेलर में नहीं दिखाया गया, सस्पेंस रखा गया और मूवी में दिखाएंगे वो लोग। सरप्राइज एलिमेंट क्या क्या होने वाले सब कुछ बताऊंगा, ए टू जेड चीज़ बताऊंगा। बने रहे मेरे वीडियो में, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए बात करता हूँ इसमें खास बात करने वाला। तो सबसे पहले मैं आपका एक सस्पेंस तोड़ने वाला हूँ कि इसमें गैल गैडोट होगी। आप बोलोगे गैल गैडोट मर गई थी, तो मैं बोलूँगा हान भी तो मर गया था, पिछले पार्ट में दिखाया था ना हान को सरप्राइज एलिमेंट में, कैसे जिंदा बच गया कैसे नहीं बचा सब दिखाया था। तो हाँ, गैल गैडोट भी बच गई है, कैसे बची नहीं पता मेरे को भी, ट्रेलर में भी कहीं नहीं दिखाया गया, उसको सरप्राइज एलिमेंट में रखा गया है जो कि मूवी के अंदर डायरेक्ट दिखाया गया। और जब दिखाया जाएगा तब सबका दिमाग खराब हो जाएगा। <laughs> क्यों? क्योंकि मज़ा आएगा। ऐसे ही तो होता है Fast and Furious में। अगर आप Fast and Furious बचपन से देखते रहोगे तो Fast and Furious का फ़ैन ना हो ऐसा हो नहीं सकता। मैं बहुत ही डाई हार्ट फ़ैन हूँ Fast and Furious सीरीज़ का, आप भी बहुत होगे। अगर एक बोलते हैं कि एक मूवी का एक एज होता है जो छोटे ऑडियंस को टारगेट करता है, मतलब कि छोटे लोग को टारगेट करता है, यंगर ऑडियंस को, या फिर कोई बोलता है यूथ ऑडियंस को टारगेट करता है, कोई एल्डर ऑडियंस को टारगेट करता है। लेकिन Fast and Furious एक ऐसी मूवी है जो कि परफेक्ट मूवी है, जिसको सारे ऑडियंस को टारगेट करती है। बच्चे हो, यूथ हो, बूढ़े हो, सब रेंज के ऑडियंस को टारगेट करती है। यही तो खास बात है Fast and Furious की। अगर एक्शन की बात करो तो ट्रेलर में देख के मेरा दिमाग घूम गया है। क्यों? <laughs> क्योंकि मतलब मैं क्या तारीफ करूँ एक्शन की। Fast and Furious में वैसे एक्शन का तो कुछ बोल ही नहीं सकते, क्योंकि वन से लेके सबसे बढ़िया पार्ट सेवन था जिसमें कि एक्शन लेवल नहीं, उसमें क्रॉस हो गया था सब लेवल। और पिछला पार्ट जो आया था रिसेंट, वो तो देखा था मैं थिएटर में, वो मेरे को उतना मज़ा नहीं आया था। ट्रेलर देख के लगा था बहुत ही भयानक होगा, लेकिन मूवी में उतना मज़ा नहीं आया। John Cena थे अपोजिट में, यार क्या क्या वो लोग कर सकते थे, लेकिन उतना मज़ा नहीं आया मूवी में। वो सबसे बकवास Fast and Furious की पार्ट लगी थी मेरे को पर्सनली। लेकिन हाँ, सबसे अच्छी मेरी अभी तक की Fast and Furious 7 है, जिसमें पॉल वॉकर थे, जो कि लास्ट मूवी था उनका, जो आधा शूटिंग में ही वो मर गए थे, सबको पता होगा, जो कि बहुत ही दुखद न्यूज़ थी, I know. क्योंकि Fast and Furious के फैमिली से जो कनेक्ट होता है, जो बचपन से देख रहा है Fast and Furious, वो सारे एक एक कैरेक्टर से कनेक्टेड होता है यहाँ पे। और जब एक ऑडियंस भी उसमें दिखता है उसको कि ये बंदा गायब हो गया या ये नहीं दिखा इसमें, तो उसको लगता है यार, सीरियसली बोल रहा हूँ, मेरे को भी लगता है पॉल वॉकर तो सही में मर गए थे, सोचिए शूटिंग करते हुए, तो उनका सैकड़ों फैन, करोड़ों फैन का क्या हुआ होगा, आप सोच के देखो एक बार। उसमें से एक मैं भी फैन था, मेरे को भी थोड़ी सी चोट लगी थी यहाँ बोल सकता हूँ मैं। क्यों? क्योंकि पॉल वॉकर इतने बढ़िया कैरेक्टर थे, Fast and Furious के मेन कैरेक्टर थे, और वो मर जाएंगे तो किसी को भी लगेगा यार वो भी अपने बेहतरीन काम करते हुए मरे हैं जो उनको पसंद था। अगर बात करूँ इस ट्रेलर में तो खास बात यह है कि इसमें गैल गैडोट दिखेगी, मैं आपको बता दिया, लेकिन Vin Diesel मेन हीरो वो भी बताने की जरूरत नहीं, क्योंकि सब देखा है, सब जानते हैं Vin Diesel मेन हीरो। लेकिन इस बार ट्रेलर में दिखाया क्या जा रहा है, इस बार मूवी का स्टोरी क्या होने वाला है, तो इस स्टोरी बहुत ही दमदार लग रही है, क्योंकि इस बार डोमिनिक टोरेटो डरे हुए हैं, क्योंकि उनका एक बेटा है और वो डरे हुए हैं। पहला बात बात करते हैं कि अगर आप पूरा पार्ट नहीं देखोगे तो इससे आप सिंक नहीं कर पाओगे। क्यों? क्योंकि ये कनेक्टेड है सारा पार्ट से।
और कनेक्टेड इसलिए ज़रूरी हो जाता है कि आप सारा पार्ट इसका देखे हों, क्योंकि जब वो चोरी करता है, तिजोरी को चोरी करके ले जाता है इतना प्लान करके, उसके बाद फिर वहाँ पे जो ब्रिज का सीन दिखाया गया ट्रेलर में, वहाँ पे जो फेंकाता है पानी में, वो वो सब सीन पास्ट से रिलेटेड है। अगर आप पास्ट के पार्ट नहीं देखे हो तो आप नहीं समझ पाओगे पूरी तरह से इस मूवी को, तो आपको देखना बहुत ज़रूरी हो जाता है। वो गिरता है Jason Momoa, Jason Momoa का फैमिली को कैसे डिस्ट्रॉय करता है, जो कि वो एग्रेशन में आके सब कुछ छीनना चाहता है। Jason Momoa यहाँ पे एंटागोनिस्ट है, विलेन का रोल प्ले कर रहे हैं। और हमारे हीरो के साइड से हमारी टीम जो है वो तो है ही, साथ में Jason Statham है, जो कि जिनका मैं पर्सनली बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, क्योंकि उनका एक्शन मेरे को काफ़ी अच्छा लगता है। तो आपको भी अच्छा लगता होगा आप Jason Statham के अगर फ़ैन होंगे तो। Jason Momoa भी काफ़ी अच्छा एक्टिंग करते हैं। दोनों एंटागोनिस्ट देख रहे हो आप, दोनों जैसन जैसन को उठा लिया, एक एंटागोनिस्ट में उठा लिया और एक हीरो के साइड से उठा लिया। सोचो इतने बड़े बड़े कैरेक्टर मिलके, हान भी जिंदा हुआ था तो हान भी है इसमें उस साइड से। द रॉक को क्यों नहीं दिखाया गया ट्रेलर में मेरे को नहीं पता, लेकिन वो मूवी में होंगे, सरप्राइज एलिमेंट में रखा गया उनको, इतना पता है मेरे को। तो मूवी में दिखेंगे, कब दिखेंगे मेरे को नहीं पता। तो सोच रहे हो इतने बड़े बड़े हीरो रहेंगे और अपोजिट में सिर्फ अकेले Jason Momoa, जो कि एक सुपर विलेन की तरह खड़ा रहेगा और सबकी बैंड बजाएगा। और वो दिखता है ट्रेलर में देख के लगता है कि हाँ खौफ पैदा कर दिया। डोमिनिक टोरेटो पूरा डरा हुआ है, उसका हालत खराब है कि उसके पूरा फैमिली को कैसे वो तोड़ने वाला है, जो उस पर गुजरा वो मेरे को भी बताना चाहता है वो, लेकिन उस पर गुजरा वो तो उसका पर्सनल उसका कुछ मकसद नहीं था, वो तो करना पड़ा उसको मजबूरी। क्यों करना पड़ा? क्योंकि उसको फैमिली बचाना था, सब कुछ देखना था, जो कि ऊपर से रूल आए थे जो कि उनको फॉलो करना था। अगर आप देखोगे तो समझ रहे होगे मैं क्या बोल रहा हूँ। तो उसका हो गया, लेकिन वो बदला लेना चाहता है, अग्रेशन में सब कुछ बर्बाद करना चाहता है, उसके फैमिली को अपार्ट करना चाहता है, पूरी तरह से तोड़ना चाहता है, जो कि होने नहीं कि डोमिनिक टोरेटो हीरो ही जीतेगा। लेकिन ट्रेलर में देख के तो लग रहा है कि मतलब बहुत हद तक उसको रुला देते हैं, Jason Momoa रुला देते हैं, कम कसम से बोल रहा हूँ मैं Vin Diesel को। तो ऐसा देख के लग रहा है। अगर मैं कुछ स्टंट वाले सीन की बात कर लूँ या फिर वीएफएक्स की बात कर लूँ, सब कुछ ए लेवल है Fast and Furious में कोई कमी नहीं होता वीएफएक्स में, ये आपको ही पता है, मेरे को कुछ बोलने की जरूरत ही नहीं है। मेरे को वो सीन बहुत अच्छा लगा जहाँ पे एकदम रेतीला तूफान जैसा कुछ उड़ रहा है और उसके साथ गाड़ी भी उड़े जा रहे हैं लगातार लगातार, वो सीन काफ़ी सही लगा। फिर उसके बाद हेलीकॉप्टर जो वो आता है और उसके डोमिनिक टोरेटो को फंसा लेता है गाड़ी में और उसके बाद डोमिनिक टोरेटो ब्रिज से कूदते हैं नीचे और दोनों हेलीकॉप्टर टकराता है, वो भी सीन काफ़ी औसम है। और एक स्पेशल सीन जिसमें एक हीरोइन है, वो कौन चला रही है ट्रेलर में उतना मेरे को पता नहीं चला अभी, उसका एक स्टंट है, वो ब्रेक मार के ऐसे वो लौटती है गाड़ी और उसके बाद फिर खड़ा होती है, वो सीन मेरे को काफ़ी पसंद आया। बाद बाकी इसमें सारे सरप्राइजिंग एलिमेंट हैं ही ट्रेलर में, कुछ कमी नहीं है, सब कुछ भरपूर भर भर के डाला गया है। तो मैं इसमें से पाँच में से कम स्टार दे दूँ कुछ हो नहीं सकता, मैं इसको स्टार देना ही नहीं चाहूँगा। क्यों? क्योंकि इसमें स्टार देना का मतलब ही नहीं है यार। Fast and Furious को कौन स्टार देता है, कोई स्टार नहीं दूंगा। हाँ हालांकि पिछला पार्ट बहुत बकवास है, लेकिन इस पार्ट से मेरे को बहुत ही ज़्यादा एक्सपेक्टेशन है, क्योंकि इसमें Jason Statham भी है, Jason Momoa है एंटागोनिस्ट के रोल में, जो कि बैड एस दिख रहा है पूरा। और हमारे लीड एक्टर तो जो होते हैं आपको पता ही है, साथ में इतने सारे हीरो मिल के अकेले सबकी बैंड बजाएगा वो Jason Momoa, तो कितना मज़ा आएगा, सोचो कितना मज़ा आएगा, मतलब मज़ा आ जाएगा। बस मेरे को पता है कि बहुत मज़ा आने वाला मूवी है, मैं इसके लिए बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। आप कितने एक्साइटेड हो मुझे कमेंट में बताओ, और आप एक्साइटेड हो कि नहीं, गैल गैडोट के बारे में क्या सोचते हो कि इसमें दिखेगी कि नहीं दिखाएगी, ये भी मेरे को कमेंट में बताओ, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो।